नमस्कार, देश के जल मंत्रियों का पहला अखिल भारतिय सम्मेलन अपने आप में बहुत महत्पपूर्ण है, आज भारत वाटर सिकुरिटी पर अभूत्पूर्व काम कर रहा है, अभूत्पूर्व निवेश्च भी कर रहा है, हमारी समेधानिक ववस्था में पानी का विशय राज्यों के नियंत्रण में आता है, जल सवरक्षन के लिए राज्यों के प्रयास देश के सामुहिक लक्षों को प्राप्त करने में बहुत सहायक होंगे, ऐसे में वाटर विजन एट 2047 अगले पचीश वर्सों की अमर्ति आत्रा का एक महत्वपूर्ण आयाम है, साथवेज सम्मेलन में, होल अब गवर्मेंट और होल अब दो कंट्री इसके वीजन को सामने रखकर चर्चाय होना बहुत स्वाबाविक और आवशक भी है, होल अब गवर्मेंट का एक पहलू ये भी है, कि सभी सरकारे एक सिस्टिम की तरह, एक और्गेनिक एंटीटी की तरह काम करें, राज्यों में भी विबिन मंत्रा लाएं, जैसे जल मंत्रा ले हो, सिंचाई मंत्रा ले हो, कृष्य मंत्रा ले हो, ग्रामिर विकास मंत्रा ले हो, पशुपालन का विभाग हो, उसी प्रकार से शहरी विकास मंत्रा ले, उसी प्रकार से आपदा प्रबंधन, याने कि सब के बीच लगातार संपर्क और समवाद और एक क्लेरिटी विजन यह होना बहुत आवशेक है अगर विभागों को एक दूसरे से जुड़ी जानकारी होगी उनके पास पूरा डेटा होगा है तो उन्हें अपनी प्लानिंग में भी मदद मिलेगी है साथियों हमें ये भी समझना होगा कि सरकार के अकेले प्रयास से ही सफलता नहीं आती जो सरकार में हैं उन्हें इस सोच से बहार निकलना होगा कि उनके अकेले के प्रयास से अपिक्षित प्रणा मिल जाएंगे इसलिए जल सवरक्षन से जुड़े अभियानों में जनता जनार्दन को, सामाजिक संगठनों को, सिविल सुसाइटी को के भी जादा से जादा हमें जोड़ना होगा, साथ लेना होगा जन भागीदारी का एक और पक्ष है और उसे भी समझना बहुत जरूरी है कुछ लोग सोते हैं कि पर जन भागीदारी याने लोगों पर ही सारी जिम्मेदारी थोप देना जन भागीदारी को बढ़ावा देने से सरकार की जिम्मेदारी कम हो जाती है हकीकत ऐसी नहीं है जवाब देही कम नहीं होती जन भागीदारी का सबसे बड़ा लाब ये होता है कि जनता जनादन को भी ये पता चलता है कि इस अभियान में कितनी महनत हो रही है कितना पैसा लग रहा है इसके कितने पहलू होते है जब किसी अभियान से जनता जुड़ी रहती है तो उसे कार्यकी गंबिरता का पता चलता है उसके सामर्था का पता चलता है उसके स्केल का पता चलता है संसाधन केतने लगते उसका पता चलता है इससे जनता में जब यह सब देखते हैं वो इन्वॉल होते हैं तो यह इस प्रकार की योजना हो या भ्यान हो एक sense of ownership आती है और जो sense of ownership जो है न वो सफलता की सबसे बड़ी कुंजी होती है अब आप देखिए स्वच्य भारत अभियान कितना बड़ा उदान है स्वच्य भारत अभियान में जब लोग जुड़े तो जनता भेंभी एक चेतना आई जागरूती आई गंद की दूर करने के लिए जो समसाधन जुटाने थे जो विभीन वाटर ट्रीट्मेंट प्लांट बनवाने थे सवचारे बनवाने थे ऐसे अनेक कारे सरकार के द्वारा हुए लेकिन इस अभियान के सफलता तब सुनिस्सित हुई जब जनता में प्रत्येक नागरिक में सोच आई कि गंदकी गंदकी नहीं होनी चाहिए गंदगी के प्रत्येक नफरत का भाव नागरिकों में आने लगा अब जडबागी दारी की यही सोच हमें जल सवरक्षन के लिए जनता के मन में जगानी है इसके लिए जनता को हम जितना ज्यादा जागरुक करेंगे उतना ही प्रभाव पैदा जैसे हम जल जागुरुकता महत्सों का आयोजन कर सकते हैं, स्थानीय स्थर पर होने वाले मेलों में पानी को लेकर जागुरुकता समंधिक कही आयोजन जोड सकते हैं, विशेशकर नई पीडी इस विशे के प्रती जागुरुक हो, इसके लिए हमें पाठ्यक्रम से लेकर स्क हर जीले में 75 अम्रत सरवर बना रहा है। आपने भी अपने राज में इसमें काफी कुछ काम किया है। इतने कम समय में 25,000 अम्रत सरवर बन भी चुके हैं। जल सवरक्षन की दिसा में पूरे विश्व में अपनी तरह का ये अनोखा अभियान है। और ये जन भागीदारी इ इनिशिटिव ले रहे हैं, लोग इसमें आगे आ रहे हैं। इनका सवरक्षन हो, लोग इन से जुड़े हमें इस दिशा में निरंतर प्रयाद बढ़ाने होंगे। साथियों, हमें पॉलिसी लेवल पर भी पानी से जुड़ी परिशानियों के समाधान के लिए सरकारी नीत और बिरोक्रेटिक प्रक्रियाओं से बहार आना होगा। हमें प्रॉब्लिम्स को पहचानने हो और उसके सॉलूशन को खोजने के लिए टेक्नलोजी को, इन्डिस्ट्री को और खासकर स्टार्ट अप्स को साथ जोड़ना होगा। जियो सेंसिंग और जियो मैपिंग जैसी टेक्निकों से हमें इस दिशा में काफी मदद मिल सकती है। हमें ये सुनिशित करना है कि एक बार ये ववस्ता बन गई तो आगे उनकी देखरेग भी उतने ही अच्छे डंग से चलती है। ग्राम पंचायतें जल जीवन मुशन का नित्रुत्व करें और काम पूरा होने के बाद ये सर्टिफाई भी करें कि परियाप्त और स्वच्छ पानी उपलब्द हो गया है। हर ग्राम पंचायत मासिक या त्रे मासिक रिपोर्ट भी ओनलाइन सब्मिट कर सकती हैं कि उसके ग्राओं में कितने घरों में नल से जल आ रहा है। पानी की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए समय समय पर वाटर टेस्टिंग की प्रणाली भी विक्षित की जानी चाहिए। साथियों हम सभी जानते हैं कि इंडूस्टि और खेती दो ऐसे सेक्टर हैं जिसमें स्वाभावगरू से पानी की अवश्रिक्ता बहुत रहती है। हमें इन दोनों ही सेक्टर से जुड़े लोगों से विशेस अभ्यान चलाकर उन्हें वोटर सिकूरिट के प्रती जागरूत करना हो जाईए। पानी की उपलब्धा के आधार पर ही crop diversification हो, प्राखुर्तिक खेती हो, नेचरल फार्मिंग खेती को बढ़ाव दिया जाए। कई जगे ऐसा देखने में आया है कि जहाँ प्राकृतिक खेती होते हैं नेचरल फार्मिंग की जा रही हैं वहाँ जल सवरक्षन के भी सकारात्मक प्रभाव दिखाई दिया है सात्यों प्रधान मंतरी क्रसी सीचिय युजरा के तहत सभी राज्यों में तेजी से काम हो रहा है इसके अंतरगत पर ड्रॉप मौर क्रॉप अभियान की शुरुवात की गई थी इस कीम के तहट देश में अब तक सत्तर लाख हेक्टर से ज़्यादा जमीन माइक्रो इरिगेशन के दायरे में लाई जा चुकी है सभी राज्यों को माइक्रो इरिगेशन को लगातार बढ़ावा देना चाहिए ये जल समरक्षन के लिए बहुत आवशक योजना है अब डायरेक कैनाल की जगह पाइपलाइन आधारित नई योजना है बटलाई जा रही है इसको और भी आगे ले जाने की जरूप है साथियो जल समरक्षन के लिए केंद्र ने अटल भूजल समरक्षन योजना की शुरूवात किये है ये एक सम्वेदन से लभ्यान है और इसे उतनी ही सम्वेदन सिल्था से आगे बढ़ाएन की जरूप है भूजल प्रबंधन के लिए बनाएगे प्राधिकरण सक्ति से इस दिशा में काम करे ये भी जरूरी है भूजल रिचार्ज के लिए सभी जिलों में बड़े पेमारे पर वाटर शेड का काम होना जरूरी है और मैं तो चाहूँगा मन्रेगा में सबसे अधिक काम पानी के लिए करना चाहिए पाहडी छेत्रों में स्प्रिंग शेड को उनरजीवित करने का कारकम शुरू किया गया है इस पर तेजी से काम करना भूगा जल सवरक्षन के लिए आपके राज में वनक शेत्रों को भढ़ाना वो भी उत्रा ही जरूरी है इसके लिए परियावरा मंत्रा लए और जल मंत्रा लए साथ मिलकर काम करें लगातार पानी पहुँचाने के लिए जरूरी है कि पानी के सभी स्थानिय शुरूतों के सवरक्षन पर भी ध्यान दिया जाए ग्राम पंचायते अपने लिए अगले पांच साल का एक्षन प्लान भी बनाए पानी को केंदर में रख करके बनाए जिसमें पानी सप्लाई से लेकर स्वच्चता और वेस्ट मेनेजमेंट रख का रोड मेप हो किस गाउं में कितना पानी आवशक है और उसके लिए क्या काम हो सकता है इसके आधार पर कुछ राज्यों में पंचायत स्वर पर वाटर बजेट तैयार किया गया है इसे भी दूसरे राज्यों द्वारा अपनाये जा सकता है हाल के वर्षों में हमने देखा है कि कैच दरेन अभ्यान उसने एक आकरशन तो प्रदा किया है लेकिन सफलता के लिए अभी बहुत कुछ करना जरूरी है बहुत आवशक है कि इस तरह के अभ्यान राज्य सरकार की रोजमरा की गतिविधी का एक सहच स्वफाव बन जाना चाहिए राज्य सरकार के सालाना अभ्यान का वो अनिवारी हिस्सा हो जाना चाहिए और इस तरह के अभियान के लिए भारिष का इंतेजार करने के बजाए भारिष से पहले ही सारी प्लानिंग करना बहुत जरूरी है साथियों, इस बजेट में सरकार ने सरकुलर एकोनामी पर बहुत जोड़ दिया है जल्ड सवरक्षन के खेत्र में भी सरकुलर एकोनामी की बड़ी भूमिका है जब treated water को reuse किया जाता है, fresh water को conserve किया जाता है तो उससे पूरे ecosystem को बहुत लाव होता है इसलिए पानी का treatment, पानी की recycling आवशक है राज्योद्वारा विभिन्द कारियों में treated water का इस्तमाल बढ़ाने की ग्योजना और उसमें waste में से waste income भी होती है आपको local needs की mapping करनी होगी उस हिसाब से ग्योजनाय बनानी होगी हमें एक और बात ध्यार रखनी है हमारी नदिया, हमारी water bodies पूरे water ecosystem का सबसे एहम हिस्सा होते हैं हमारी कोई भी नदी या water body बाहरी कारकों से प्रदुशित न हो इसके लिए हमें हर राज्य में waste management और sea waste treatment का network बनाना होगा treated water का दोबारा इस्तमाल हो इसके लिए भी हमें प्रभावी ववस्ता पर ध्यान देना होगा नमामी गंगे mission को template बना कर बाकी राज्य भी अपने हाँ नद्यों के सवरक्षन और पुनर जिवन के लिए ऐसे ही अभ्यान शुरू कर सकते हैं साथियों पानी कोलोप्रेशन और कोडिनेशन का विशह बने हैं राज्यों के बिच कोप्रेशन का विशह बने हैं यह हम सब की जिम्मेदारी हैं और आप तुछ देख रहे हैं एक और विशू urbanization बहुत तेजी से बढ़ रहा है बहुत तेजी से हमारी आबादी urbanization की दिशा में बढ़ने वाली है urban development इतना तेजी से होता है तो पानी के विशे में अभी से सोचना पड़ेगा सीवेज की विवस्ता अभी से सोचनी पड़ेगी सीवेज treatment की विवस्ता अभी से सोचनी पड़ेगी शेहरों के बढ़ने की जो गती है उस गती से हमें और गती बढ़ानी पड़ेगी मैं आशा करता हूँ कि हम इस समीट में हरेक के अनुभव को साजा करेंगे बहुती सार्थक चर्चा होगी, निश्चित कारियोजना बनेगी और एक संकल्प बन करके आप इसको सिद्धी प्राप्त के निकले आगे बढ़ेंगे हर राज्य अपने राज्य के नागरीकों की सुख्स विधा के लिए नागरीकों के कर्तवियों पर भी भल देते हुए और सरकार का पानी के प्रती प्रात्विकता वाला काम अगर हम करेंगे तो मुझे विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि इस वाटर कांफरंस के लिए हम एक बहुत आशाय के साथ आगे बढ़ेंगे मेरी आपको बहुत बहुत शुब कामना हैं धन्यवाद